नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप? मैं आपका साथी एडवोकेट अचिंत उपाध्याय आपकी सेवा के लिए फिर हाजिर हुआ हूँ भारतीय राज व्यवस्था का, यानी कि इंडियन पॉलिटी का एक नया चैप्टर लेकर, that is very important, और वो है आपका पूरा बेस्ड आर्टिकल 32। 32 बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जिसमें बताया गया है राइट टू Constitutional Remedies। तो ये अगर हमने नहीं पढ़ा इसमें तो समझ लीजिए हमने बहुत बड़ा पार्ट, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा जो है हमने छोड़ दिया है। और जुडिशरी के लिए और प्रजातंत्र में प्रजातंत्र बना रहे उसके लिए आर्टिकल 32 बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो आज जो हम पढ़ेंगे आप इसके लिए चैप्टर 12 मूल अधिकारों, मूल अधिकारों के बारे में पढ़ेंगे। नागरिकों के मूल अधिकार जो आपको बताए गए हैं, जिससे पहले मैंने वीडियो बना दी, बना दी है पूरी सारी, लेकिन मैंने सोचा कि अनुच्छेद 32 के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाई जाए जिससे आपको पूर्व मतलब जो लाभान्वित हो सके बच्चे और हर तरह से कंप्लीट पैकेज जो हम देना चाह रहे हैं वो आपको मिल सके। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करें और सारे दोस्तों को इसको शेयर करें, लाइक करें। अगर आपको लगता है कमेंट करना है तो आप हमारे प्रोत्साहन के लिए, उत्साह के लिए कमेंट दोस्तों ज़रूर किया करें, जिससे हमें मालूम पड़े कि हमारी जो पढ़ाई है आपके लिए वो कैसी चल रही है और कितना हमें इसमें और परिवर्तन करना है जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। क्योंकि सारी बुक्स को देखकर, नोट्स को देखकर, हर चीज़ को देखकर जो लेटेस्ट वर्जन है इसका वो हम आपको लाके देते हैं और टाइम टाइम पर अपडेट होते रहते हैं। तो आप ध्यान रखें कि बुक्स अगर आप पढ़ते हैं तो उससे बेहतर ये आपका निचोड़ हमने जो निकाल के दिया है वो आप इसे पढ़ते हैं तो आपको बुक्स को पढ़ने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। नागरिकों के मूल अधिकार, जिसमें संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 के बारे में मैंने बताया है और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने जो बी आर अंबेडकर हुए, उन्होंने बताया कि संविधान उपचारों को संविधान का हृदय या आत्मा कहा है उन्होंने। जनरली आपको मिल जाएगा कि संवैधानिक उपचारों की से आत्मा कहा है उन्होंने। अगर इसमें से इसको हटा दिया जाए तो इसका मतलब संविधान के जो अनुच्छेद हैं और उसकी जो उद्देश्य है, वो सारा का सारा निरर्थक हो जाएगा, व्यर्थ हो जाएगा। तो इसमें पाँच प्रकार की जो रिट्स हैं, जिसे हम कहते हैं लेख, एक आदेश दिया जाता है कोर्ट के द्वारा। उन कोर्ट के आदेश को किसी कानून के ज़रिए नहीं, लेकिन कोर्ट को आदेश है कि वो अपने किसी निचली अदालत को या ऑफिसर को या कोई भी व्यक्ति है, उसको आदेश दे सकता है जहाँ पर व्यक्ति के मूल अधिकारों का हनन हो रहा है, यानी कि व्यक्ति के मूल अधिकारों को छीना जा रहा है। यहाँ पर मैं वर्ड बोल रहा हूँ व्यक्ति, सिटीजन नहीं बोल रहा हूँ। इसका मतलब ये हर व्यक्ति के लिए है जो भारत में यहाँ रह रहा है, भले ही वो सिटीजन है या नॉन सिटीजन है। तो यहाँ पर कुछ रिट एक ऐसी हैं जो नॉन सिटीजन पर भी लागू होती हैं, जैसे कि आपका हेबियस कॉर्पस। तो इसमें मैं पढ़ाऊँगा आपको बंदी प्रत्यक्षीकरण। पहली जो रिट है हेबियस कॉर्पस, परमादेश है मैंडमस, और नेक्स्ट है इसमें निषेधाज्ञा प्रोहिबिशन, और नेक्स्ट अधिकार पृच्छा क्यू वारंटो उत्प्रेषण रिट सर्शियोररी। तो इसके बारे में मैं आपको पढ़ाऊँगा और आप बने रहिए मेरे साथ। नेक्स्ट इसमें आते हैं, सबसे पहले हम पढ़ाएँगे आपको बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या होता है, जिसे हम हेबियस कॉर्पस बोलते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण द्वारा किसी भी गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायालय के सामने प्रस्तुत किए जाने का आदेश जारी किया जाता है। यदि गिरफ्तारी का तरीका या कारण गैर कानूनी है या संतोषजनक न हो तो न्यायालय व्यक्ति को छोड़ने का तुरंत आदेश जारी कर सकता है। तो यहाँ पर कोर्ट को ये काफ़ी अच्छी पावर दी गई है दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं इसमें मैंडमस, परमादेश। यह आदेश उन परिस्थितियों में जारी किया जाता है जब न्यायालय को लगता है कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानूनी और संवैधानिक कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहा है और इससे किसी व्यक्ति का जो मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स है, वो प्रभावित होता है, तो वो उसे आदेश दे सकता है, उस सार्वजनिक पदाधिकारी को आदेश दिया जा सकता है कोर्ट के द्वारा। नेक्स्ट आता है निषेधाज्ञा, प्रोहिबिशन। यहाँ पर कोई निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र को, मतलब वो अधिकार क्षेत्र से अतिक्रमित करती है, अतिक्रमण करती है और वो मुकदमे की सुनवाई करती है, मतलब कि जो अदालत है वो उसका अधिकार नहीं है, उससे बाहर जाके वो उसका काम करती है, तो ऊपर की अदालतें उसे ऐसा करने से रोकने के लिए निषेधाज्ञा यानी कि प्रतिषेध जारी लेख जारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये अदालतों को, निचली अदालतों को जारी किया जाता है। नेक्स्ट आता है इसमें उत्प्रेषण रिट। जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के कोई कार्य करता है, मतलब कि उसे अधिकार ही नहीं है उस चीज की सुनवाई करने का, न अदालत को न सरकारी अधिकारी को, और अगर वो काम करता है तो न्यायालय उसके समक्ष विचाराधीन मामले को उससे लेकर उत्प्रेषण द्वारा उसे ऊपर की अदालत या सक्षम अधिकारी को हस्तांतरित कर सकती है। तो यहाँ पर ये कोर्ट को एक और पावर दे दी गई है। नेक्स्ट आता है इसमें अधिकार पृच्छा। यहाँ पर जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिस पर उसका कोई कानूनी अधिकार है नहीं है और गैर कानूनी तरीके से वो काबिज हो चुका है, तब न्यायालय अधिकार पृच्छा आदेश जारी कर व्यक्ति को उस पद पर कार्य करने से रोक देती है। तो ये कोर्ट को अधिकार दिया गया है इसमें। तो ये मैंने पांच प्रकार की रिट यहाँ पर बताई जो संविधान के अनुच्छेद 32 में दी गई है। अगर इन पांचों रिट को हटा दिया जाए तो संवैधानिक जो ढांचा है वो चरमरा जाएगा और जो उद्देश्य है वो विफल हो जाएगा। और इसके अलावा भी एक रिट आती है जो आगे इसमें संविधान में नहीं लिखी गई है, बाद में डेवलप की गई है, जिसको हम कहते हैं क्यूरेटिव। क्यूरेटिव होती है मतलब इसमें दोबारा से सुधार किया जा सके, मतलब कि कोर्ट दोबारा इसमें सोचे कि जिसने कोर्ट ने जो आदेश दिया है वो सही है या गलत है, उस पर विचार करे, क्योर करे उसे, क्यूरेटिव, उसको सुधार करे। उसमें ज़रूरी नहीं है कि कोर्ट पर बाउंडेशन की जाए, लेकिन फिर भी एक मौका और दिया जा सकता है, कहीं अन्याय ना हो जाए। तो यहाँ पर क्यूरेटिव रिट पिटीशन जारी की जाती है किसी मुवक्किल के द्वारा, क्लाइंट के द्वारा, अपने वकील के द्वारा। तो यहाँ पर पांच प्रकार की रिट है, लेकिन मैंने एक छठवीं प्रकार की और बताई है आपको, जिसे आप पेन डाउन कर सकते हैं, लिख सकते हैं और याद रखेंगे। अगर आप उसे क्वेश्चन के आंसर में लिखते हैं तो आपका क्वेश्चन का आंसर काफ़ी अच्छा दिखेगा, मालूम पड़ेगा कि आपको नॉलेज है। तो अगर ये वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी है तो दोस्तों ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। और जो भी हम देते हैं बिल्कुल लेटेस्ट, जो मैंने आपको छठवीं रिट बताई है तो निकाल के दी है, इसीलिए आप इसे भूलें नहीं। और लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो The Real Study Point को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि जो भी मटेरियल यहाँ पर मिल रहा है वो आपको शुरू से लेके अंत तक मिलेगा और जब तक समाप्त नहीं हो जाएगा आपको हर चीज़ दी जाएगी। बीच में से हम केवल चटपटा और मसालेदार मामला जो टॉपिक है वो नहीं देंगे, क्योंकि हमारा उद्देश्य है बच्चे को, जो विद्यार्थी है उसको पूर्ण नॉलेज कराना, जिससे उसका एग्ज़ाम पूर्णता से जो कंप्लीट हो सके। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में इसी जोश के साथ और इसी उमंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।